बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, तो चलिए आते हैं सॉल्व करते हैं। Calculate the acceleration of a bus. एक बस है, उसका हमें क्या कैलकुलेट करना है, acceleration कैलकुलेट करना है। और a bus that speed up from twenty metre per second to forty metre per second, कि जो स्पीड अप हुई है वो ट्वेंटी से लेके फोर्टी मीटर पर सेकेंड तक है in eight second, eight second के अंदर अंदर। कि एक बस है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। जब वो यहाँ से यहाँ तक पहुँची तो इसकी स्पीड थी फोर्टी मीटर पर सेकेंड, और इसने यहाँ से यहाँ तक का जो फासला तय किया है वो किया है एट सेकेंड के अंदर, और हमें फाइंड करना है acceleration. तो चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जब हम सॉल्व करते हैं, सबसे पहले हम डेटा बना लेते हैं कि हमारे पास क्या क्या गिवन है। तो डेटा में हमारे पास क्या है, इनिशियल वेलोसिटी हमारी क्या थी twenty metre per second, final velocity हमारी क्या थी फोर्टी मीटर पर सेकेंड, और टाइम था हमारा एट सेकेंड। और हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था acceleration. तो चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारे पास acceleration का जो फार्मूला है वो है A equal to change in velocity. Change in velocity का मतलब क्या है, फाइनल वेलोसिटी में से हम माइनस करेंगे इनिशियल वेलोसिटी और पर यूनिट टाइम। अब हम वैल्यूज को पुट करते हैं। सबसे पहले जो है वी एफ यानी कि फाइनल वेलोसिटी की वैल्यू थी फोर्टी, फिर हम माइनस और इनिशियल वेलोसिटी की जो है वैल्यू थी ट्वेंटी, और डिवाइड बाय टाइम क्या था हमारा eight second. Forty minus twenty equal to twenty और डिवाइड बाय एट। जब ट्वेंटी में से हम एट को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा two point five metre per second square. Metre per second square जो है वो हमारा acceleration का यूनिट है। तो हमारा आंसर क्या है, two point five metre per second square. आज की वीडियो यहीं तक थी। I hope आपको समझ आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो like करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.